दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो आज फिर से मैं Driver के ऊपर वीडियो बना रहा हूं, जो है कि एक ऐसा खबर सामने आया है और जो है कि एक ऐसा नियम लागू हुआ है जिससे सभी Driver भाइयों के लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो रहा है और जो कि आप सभी सोशल मीडिया पर भी देख सकते हैं, जो है कि बहुत चर्चित पे है। और ये जो है कि आ, <clears throat> एक ऐसा खबर है जो कि Lok Sabha में से bill pass हुआ है Driver के लिए। तो इसमें जो है कि ड्राइवरों को 10 साल तक की सज़ा हो सकती है, ऐसा कुछ Lok Sabha में जो है कि कानून लागू हुआ है, अभी bill pass हुआ है Lok Sabha से।
रास्ते में कोई भी, भी ध्यान हुआ या कोई रश कर कर आ गया और अकस्मात हो गया, अकस्मात करने के बाद वो व्यक्ति स्वयं उसको पुलिस स्टेशन या तो हॉस्पिटल ले जाता है, तो इसके लिए कम सजा का प्रावधान किया है। और हिट एंड रन केस, मरता हुआ छोड़कर कोई भाग जाता है तो इसके लिए हमने 10 साल की सजा का प्रावधान किया।
तो इसका जो पूरा जो नियम है वो मैं बता देता हूँ। पहले क्या होता था कि जैसे बाई चांस कभी कहीं कुछ हादसा हो जाती थी, जैसे एक्सीडेंट वगैरह या फिर कुछ भी, लोग घायल हो जाते थे या फिर Driver भी घायल हो जाता था। अक्सर जाहिर सी बात है कि जो तैरता है वही डूबता है, कहा जाता है कि जो तैरता है वही डूबता है। तो गाड़ी चलाने वाले जितने भी Driver भाई हैं, कभी कोई तो जानबूझ के कुछ करता नहीं है, लेकिन कभी संजोग सही ना होने की वजह से कभी या फिर कुछ मशीनरी खराबी, टेक्निकल इशू की वजह से हादसा जो है कि हो जाता है। और कभी हादसा होने पे क्या होता है कि आ, उनको थाने से जो है कि बेल मिल जाता था, थाने से बेल भी मिल जाता था और साथ ही साथ जो है कि आ, अपना जो भी प्रोसीजर है, लाइसेंस वगैरह लगा करके, इंश्योरेंस का जो भी है फॉर्मेलिटीज़ जो है कि पूरा होकर Driver को जो है कि बेल मिल जाता था। अभी जो है कि ये लागू हुआ है, जैसे अगर एक्सीडेंट हुआ, अगर किसी व्यक्ति घायल हो घायल हो गए आपके वाहन से, तो आपको उनको लेके हॉस्पिटल पहुंचाना है। अगर आप हॉस्पिटल पहुंचा रहे हैं, ऐसा कर रहे हैं, तो आपका जो सज़ा जो है वो कुछ कम होगा। अथवा आप अगर भाग जाते हो स्पॉट से तो आपको पूरा 10 साल की jail होगा। ये कानून जो है कि लागू हुआ है। और अक्सर Driver भाई जो है कि भागते क्यों हैं? क्योंकि उनको पब्लिक से बचना होता है। ऐसे हादसा हो जाती है तो ज़्यादातर पब्लिक के बीच में Driver की जो है कि बहुत बुरी हालत हो जाती है और उसी से बचने के लिए Driver यह सोचते हैं कि सामने वाला तो घायल हो गया या फिर आ, मर गया तो कम से कम हम अपना जान तो बचा ले। तो ये इस उम्मीद में Driver जो है कि वहाँ से भाग जाते हैं। और अभी कानून में ये लागू हुआ है कि Driver अगर भाग जाएगा तो 10 साल की सज़ा होगा। अगर उसको हॉस्पिटल लेके गए तो सज़ा कुछ कम होगा। तो हॉस्पिटल लेके जाएगा तब जब वो आ, सवाल ये है कि वो Driver जो है कि घायल जो है, जो जख्मी हालत में है, उनको हॉस्पिटल लेके तभी जाएगा ना जब वो पब्लिक के हाथों बच जाए या फिर जनता के हाथे बच जाए। अगर वो लेके चला भी गया हॉस्पिटल तो उसके ऊपर पुलिस कार्रवाई तो होगा ही। और पब्लिक जनता ऐसा है कि आप पुलिस कस्टडी में, Driver जब पुलिस कस्टडी में होते हैं या फिर हॉस्पिटल में भी होते हैं ना, तो भी जनता जो है कि खींच के मारती है एक्सीडेंट केस में। इंडिया में आप समझ सकते हो, ये भारत देश में जो है, भारत की जो भारतीय जनता है वो जो है कि Driver को खींच के मारती है। ये नहीं समझते कि हालात क्या है। और इस ये आ, कानून जो है सभी ड्राइवरों के लिए लागू है। वो चाहे मोटरसाइकिल चलाए, चार पहिया गाड़ी चलाए, छः चक्का चलाए, दस चक्का चलाए, ट्रक चलाए, कोई भी गाड़ी चलाए, अगर हादसा हो रहा है तो ये कानून जो है कि लागू होगा। और इसमें सबसे बड़ा गलती नुकसान और ख़तरनाक जो है कि हैवी Driver को लिए है, जो कि ट्रक Driver भाई हैं, क्योंकि अक्सर <clears throat> truck Driver भाइयों के आगे जो है कि छोटी मोटी एक्सीडेंट हो जाती है। क्यों? ट्रक जो है कि सही भी चलती है या फिर कैसे भी है, बड़ी वाहन होने की वजह से उसका जो <clears throat> sudden controlling system है वो जो है कि नहीं हो पाता है। मैं भी एक Driver हूँ, ट्रक Driver हूँ, तो मैं समझ सकता हूँ इस कानून से लेके जो लागू हुआ है, जो नियम बना है, इससे लेके हम तो बहुत निराश हैं। आप लोग का क्या राय है, आप लोग भी कमेंट करके बताएं। और इसके बारे में सभी Driver, हम सब Driver जब मिल करके बाइकआउट करेंगे, इसके लिए हड़ताल करेंगे, तब जाके ये कानून जो है कि लागू होने से बचेगा। नहीं तो ये कानून लागू होने का मतलब कि सब ड्राइवरों के ऊपर खतरा, और जो है कि ऐसे स्थितियों में सभी Driver जो है कि अपना अपना नौकरी छोड़ के मजदूरी कर लो। मेरा राय ये रहेगा कि ड्राइविंग छोड़ो और मजदूरी करो।
चलिए भाइयों, इतना ही था। जानकारी कैसे लगा और इस जानकारी में आप सभी का क्या राय है कमेंट करके बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी Driver भाइयों तक ये वीडियो जो है कि पहुंच जाए। धन्यवाद।